तो मेरा नाम VISHAL KUMAR, ये hyundai Venue का बिल्कुल बेस वेरिएंट। इस वीडियो में आज हम इसी कार के बारे में बात करने वाले हैं, क्या क्या फीचर्स आपको इस कार के इंटीरियर और एक्सटीरियर में ऑफर करे जाएंगे। ये इस कार का बिल्कुल बेस वेरिएंट रहने वाला है, यानी कि ई वेरिएंट आता है और उससे एक लोअर वेरिएंट आता है जो कि ई ऑप्शनल वेरिएंट है। उसमें आपको कुछ सेफ्टी फीचर्स कम मिलेंगे, जैसे इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी कंट्रोल नहीं मिलेगा आपको, vehicle stability management, hill assist control, कुछ ऐसे फीचर्स आपको ई ऑप्शनल वेरिएंट में नहीं दिए जाते हैं। फिर प्राइस भी कम रहता है और फीचर्स में कोई भी डिफरेंस नहीं रहता है। जो आपको ई वेरिएंट में मिलेंगे वही आपको फीचर्स फिर ई ऑप्शनल वेरिएंट में दिए जाएंगे। और ये वाले जो सेफ्टी फीचर्स हैं इसी बारी ऐड हुए हैं ई वेरिएंट में भी, पहले वाले फीचर्स आपको ई वेरिएंट में नहीं मिलते थे। और बेस वेरिएंट होने के बाद भी काफी बढ़िया फीचर्स आपको hyundai venue के बेस वेरिएंट में मिल जाते हैं। जैसे डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर हो गया, एक्सटीरियर से देखने में कोई भी नहीं कहने वाला है इस कार का बिल्कुल बेस वेरिएंट है। फ्रेंड्स अगर आप इस कार को देखेंगे तो ग्रिल ऐसी मिलेगी आपको ये टॉप मॉडल में मिलती है। और एक्सटीरियर तो कार का काफी बढ़िया रहने वाला है और इंटीरियर भी आपको प्रीमियम लगेगा इस कार का, जो कि डुअल कलर में रहता है। इस कार का जो अपर मॉडल है वो one lakh ten thousand rupees expensive है इस कार से। इतने प्राइस में आप आफ्टर मार्केट काफी अच्छा काम इसमें करा सकते हैं, जैसे एलॉय व्हील्स लगवा सकते हैं, टच स्क्रीन एंटरटेनमेंट सिस्टम लगवा सकते हैं अपने टेस्ट के हिसाब से, और रिमोट सेंटर लॉकिंग, कुछ ऐसी चीजें आपको करानी है बेस मॉडल में, फिर आपकी जो कार है वो यूज के हिसाब से बढ़िया हो जाएगी। One lakh ten thousand rupees enough है मॉडिफिकेशन कराने के लिए बेस मॉडल पे। तो चलिए फिर देख लेते हैं क्या क्या फीचर्स आपको ऑफर करे जाएंगे इस कार के बिल्कुल बेस वेरिएंट में। सबसे पहले स्टार्ट करता हूँ मैं इस कार की, तो उस तरह की आपको इस कार में की मिल जाती है। बेसिक सी की रहेगी, रिमोट सेंटर लॉकिंग आपको नहीं दी जाएगी, इसको कि आप शोरूम से लगवा सकते हैं। फाइव थाउजेंड रुपीज प्राइस रहेगा इस की का। और ये रही इस कार की फ्रंट प्रोफाइल, डी आर एस तो आपको इस वाले वेरिएंट में नहीं मिलती है। यहाँ पर आपको इंडिकेटर बल्ब मिल जाएगा। नीचे साइड हो गए हेलोजन हेडलैम्प्स और ये रही ग्रिल इस कार की, जो कि टॉप मॉडल में आपको सेम मिल जाती है, जो काफी बढ़िया बात रहती है। इसी वजह से जो फ्रंट प्रोफाइल है देखने में काफी बढ़िया लगती है इस कार की। फ्रंट से देखकर तो कोई भी नहीं कहेगा कि बेस मॉडल है। नीचे साइड होगी सिल्वर स्किड प्लेट और ये रही साइड प्रोफाइल इस कार की। अब जो न्यू अपडेट आया उसमें आपको जो व्हील कवर है वो आपको ब्लैक कलर के मिल जाते हैं, जो कि देखने में काफी बढ़िया लगते हैं। 15 इंच के आपको उसमें स्टील व्हील्स मिल जाएंगे विद व्हील कवर्स। 195 बाई 65 are fifteen की प्रोफाइल रहेगी। और इनसे ऊपर साइड रहेगी क्लैडिंग, जो कि कार की पूरी बॉडी तक रहने वाली है। बस बेस मॉडल में ये कमी रहने वाली है कि आपको इंडिकेटर्स के फेंडर पे मिल जाएगा। फिर अगर आप इससे एक अपर मॉडल भी लेंगे जो कि एस वेरिएंट है, उसमें भी आपको इंडिकेटर फेंडर पे मिलता है। वो ये रहा इस कार का ओआरवीएम जो कि आपको ब्लैक कलर का मिल जाएगा। इंटरनली आपको एडजस्ट करना पड़ेगा, इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल नहीं दिए गए इस कार के ओ आर वी एम्स। वो ए पिलर हो गया पियानो ब्लैक फिनिश का। अच्छी बात ये रहने वाली है कि डोर हैंडल आपको बॉडी कलर के मिल जाते हैं बेस वेरिएंट से ही। और ये रहा इंटीरियर इस कार का, जो कि डुअल कलर में रहता है, देखने में काफी प्रीमियम लगता है। क्या क्या फीचर्स आपको दिए गए हैं इंटीरियर में वो सब कुछ वीडियो हम देख लेंगे। और डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर भी दिया गया है आपको इस कार में। और ऊपर की साइड आपको रूफ रेस नहीं मिलती है, इजीली आपको आफ्टर मार्केट 2500 की मिल जाएगी। फिर ये रही कंबाइंड लुक बैक और साइड प्रोफाइल की। और ये रही बैक प्रोफाइल, बैक से देखने में भी काफी बढ़िया लगती है कार। इस कनेक्टिंग टेल लाइट की वजह से वर्किंग में तो नहीं रहती है टेल लाइट, पर लेकिन देखने में काफी बढ़िया लगती है। हेलोजन बल्ब मिल जाएगा आपको उसकी टेल लाइट में।
ऊपर साइड हो गया and spoiler, high mount stop lamp, rear defogger poster wiper जैसे फीचर्स आपको नहीं दिए जाएंगे। और हेलोजन बल्ब जैसे मैंने आपको बताया दिया टेल लाइट में हुंडई का हो गया लोगो, वेन्यू की वेजिंग, रिफ्लेक्टर्स हो गए, पार्किंग सेंसर्स। बेस वेरिएंट होने के बाद भी देखने में काफी बढ़िया लगती है कार। कोई भी नहीं कहने वाला इस कार का बिल्कुल बेस मॉडल है। और कोई इस कार को फ्रंट से देखेगा तो कोई ग्रिल इस कार की आपको ऐसी मिलती है जैसी टॉप मॉडल में रहेगी, बस एलईडी डीआरएस आपको नहीं मिलती है बेस मॉडल में। पर लेकिन अगर आप बेसिक फीचर चाहते हैं कार में एक्सटीरियर से तो आपको सभी मिल जाएंगे, जैसे व्हील कवर्स हो गए, कुछ फीचर्स ऐसे हैं इंटीरियर में जो कि आपको आफ्टर मार्केट वर्क जरूर कराने पड़ेंगे, जैसे एनफोटेनमेंट सिस्टम हो गया। और उसके अलावा भी काफी फीचर्स ऐसे हैं जो आपको बेस मॉडल के इंटीरियर में नहीं मिलते हैं, वो सब कुछ वीडियो हम देख लेंगे। वो बात करें तो इस कार के प्राइस के बारे में, seven lakh seventy two thousand rupees के प्राइस पर आपको इसका ई मॉडल मिल जाता है, जिसमें आपको इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी कंट्रोल जैसे फीचर्स मिलते हैं जो कि सेफ्टी फीचर्स रहेंगे। तो व्हीकल स्टेबिलिटी मैनेजमेंट हो गया, हिल असिस्ट कंट्रोल हो गया। अगर आप ये सेफ्टी फीचर्स नहीं चाहते अपनी कार में तो फाइव थाउजेंड रुपीज आपको कम देने होंगे। तो इस कार में आपको 1.2 लीटर का कापा पेट्रोल इंजन मिल जाएगा, 1200 सीसी का, जो कि प्रोड्यूस करता है 81 बीएचपी की पावर, बने 13 एनएम का टॉर्क। तो चलिए फिर चले इस कार के इंटीरियर में क्या क्या फीचर्स आपको फिर ऑफर करे जाएंगे। और ये इस कार का डोर, इंटरनली एडजस्टमेंट मिल जाएगी आपको ओआरवीएम की, जो कि आपको स्टिक दी जाएगी। डोर हो गया सिल्वर कलर का। फ्रंट डोर्स का तो पावर विंडो कंट्रोल मिल जाएंगे, रियर डोर में पावर विंडो कंट्रोल्स नहीं दिए गए हैं। और बाट हो गया स्पेस हो गया, डॉक्यूमेंट स्पेस, स्पीकर की ग्रिल। और फिर बाहर से देखने में कुछ तरह का लगता है इंटीरियर इस कार का। और ये driver side seat, driver seat adjustment का फीचर नहीं है, सिर्फ रिक्लाइन करने का दिया गया है। और ये इस कार का बैक डोर, डोर अपना सिल्वर कलर का, मैनुअली विंडो दी जाएगी आपको रेयर में, बाट हो गया स्पेस और स्पीकर ग्रिल। अगर आप इसको शोरूम से भी करवाते हैं तो फाइव थाउजेंड रुपीज आपको देने होंगे रियर पावर विंडोज के। तो जैसे आप जैसे उस तरह का रहने वाला इंटीरियर इस कार का, जो कि डुअल कलर में रहेगा, देखने में काफी प्रीमियम लगता है। इस कार के इंटीरियर में बैठेंगे तो आपको नहीं लगने वाला है इस कार का बिल्कुल बेस वेरिएंट है, काफी प्रीमियम फील आने वाली है। और डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर भी मिल जाता है आपको इस कार में। तो सबसे पहले स्टार्ट करता हूँ मैं इस कार के स्टीयरिंग व्हील से ही। तो उस तरह का स्टीयरिंग व्हील मिल जाएगा। अगर आप अपर मॉडल जाएंगे तो आपको यहाँ पर डी कट स्टीयरिंग व्हील मिलता है। स्टीयरिंग मॉडल कंट्रोल्स हो गए, अब आपको हुंडई का मिल गया लोगो, सिल्वर फिनिश हो गई। और ये डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर कार का, क्योंकि फुल्ली डिजिटल रहेगा, आपको बेस एंड से ऑफर करा जाता है। स्पीडोमीटर, आरपीएम मीटर, क्या माइलेज देगा, सबको इन्फॉर्मेशन आपको उसमें मिलती रहेगी। और ये ड्राइवर साइड एसी वेंट आपको यहाँ पर सिल्वर फिनिश मिल जाती है। और ये सेंटर कंसोल, आपको उसमें एनफोटेनमेंट सिस्टम नहीं मिलेगा। इसके बेस वेरिएंट में आपको हाउसिंग मिल जाएगी सिर्फ, यहाँ पर सिल्वर फिनिश होगी, दो एसी वेंट साइड में। और मैनुअल एसी दी गई इस कार में, कुछ तरह कंट्रोल्स रहेंगे। ट्वेल्व वोल्ट का हो गया पावर सॉकेट, चार्जिंग सॉकेट, थोड़ा स्पेस। और फाइव गियर मैनुअल ट्रांसमिशन में रहने वाली है कार, उस तरह का गियर नोब रहेगा। यहाँ पर होगी सिल्वर फिनिश, हैंड ब्रेक, दो का फोल्डर्स हो गया, थोड़ा सा स्पेस। और ये ड्राइवर साइड सनवाइजर, ये I R B M जिसमें मैनुअल डीन एडजस्टमेंट करनी पड़ेगी। और ये को ड्राइवर साइड का।
उस तरह की फ्रंट सीट्स रहती है इस कार में, जो कि देखने में काफ़ी प्रीमियम लगती है डुअल कलर में। एडजस्टेबल हेडरेस्ट के साथ और फैब्रिक सीट्स रहेंगी जिन पर उस तरह का डिज़ाइन बना हुआ है। तो यहाँ पर भी आपको थोड़ा स्पेस मिल जाता है और ये इस कार का ग्लव बॉक्स उतने साइज़ का रहेगा फिर ये। और ये रखो ड्राइवर साइड डोर डोर हो गया सिल्वर कलर का पावर विंडो कंट्रोल हो गए बाट स्पेस डोर स्पेस ऊपर कुछ तरह का फ्रंट सीट पर बैठ कर जो भी कुछ मिल जाता है आपको यहाँ, वो तो मैंने आपको दिखाई दिया है। अब लेके चलो उस कार की रेयर सीट पर आपको इतना स्पेस मिल जाएगा। ड्राइवर सीट को अपनी हाइट के हिसाब से एडजस्ट करने के बाद मेरी हाइट सिक्स फीट है तो लेग रूम उतने साइज़ का मिल जाएगा आपको। लेग रूम और हेड रूम में बिल्कुल भी कमी नहीं रहेगी। और रेयर सीट और बैठे उस तरह का लगेगा डैशबोर्ड। कैबिन लैम्प आपको फ्रंट में नहीं मिलता, आपको मिड में मिल जाएगा, जिससे रेयर सीट पर ब्राइटनेस मिलती रहेगी। और यहाँ पर हो गया ग्रैब हैंडल। रेयर में भी आपको तीन एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाते हैं, सिक्सटी एसी फोर्टी में आप रेयर सीट को स्प्लिट कर सकते हैं। काफी कंफर्टेबल सीट्स हैं। अंदर थाई सपोर्ट भी काफी बढ़िया रहता है इस कार में। बाट रोड के हो गया यहाँ पर स्पेस, कुछ साइज को हो गया यहाँ पर हम। तो ओवरऑल उस तरह का इंटीरियर कार का जो फीचर्स आपको उस कार के इंटीरियर मिल जाते हैं उन आपको सभी दिखा दिए हैं। वैसे हमने देखा बेस मॉडल में आपको ना ही कोई इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलता है, ना ही आपको स्पीकर्स दिए जाएंगे। अगर आप ये शोरूम से लगवाना चाहते हैं तो आपको एक कॉस्टिंग ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ की पड़ेगी, जिसमें आपको इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल जाएगा, चार स्पीकर्स मिल जाएंगे और रिमोट सेंटर लॉकिंग का तो प्राइस मैंने आपको वीडियो की स्टार्टिंग में बता ही दिया था, जो कि five to six thousand rupees आपको पड़ जाएगी रिमोट सेंटर लॉकिंग फिलिप की के साथ। तो फिर आप अगर ओवरऑल देखते हैं तो काफी बढ़िया वाली कार रहने वाली है। फिर हमने आपको बताया इसके जो ऊपर मॉडल आता है जो कि एस वेरिएंट है, वो eight lakh ninety four thousand rupees का आपको एक्स शोरूम ही पड़ता है, जो कि one lakh twenty two thousand rupees expensive है इसके बेस मॉडल से। तो आप इतने प्राइस में काफ़ी सारी अच्छी मॉडिफिकेशन करा सकते हैं। जैसे आपको एल ओ ही मिल जाएंगे। एल ओ का जो प्राइस है वो शोरूम पर वो फोर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ का है।